राम राम पहलवान जी।
राम राम।
पहलवान जी आपका नाम?
मेरा नाम आर किशन लाल है।
पहलवान जी आपके पिताजी का नाम?
मेरा, मेरे पिताजी का नाम लेट हरि ज्ञान।
पहलवान जी आपके उस्ताद का नाम? पहलवान जी।
लाला उस्ताद लाला तालीम धूलपेट।
पहलवान जी असल आपको पहलवानी का शौक कैसा लगा था पहलवान जी?
हाँ, पहलवानी का शौक़ मेरे बड़े भाई ओम प्रकाश,
हम्म।
उनके साथ मैं जब छोटा था, सात और आठ साल का था, उनके साथ मैं तालीम में जाता था।
हम्म।
तालीम में जा जाके जो है ना झाड़ू मारना, साफ़ सफाई करना और मट्टी में जो है ना पानी वगैरह छिड़कना, पूजा अगरबत्ती वगैरह लगाना, और सर्दी का अगर मौसम है तो गर्म पानी लेकर आना, पहलवानों की मालिश करना, पहलवाना लंगोट नहा के छोड़ देते थे, उनका धोना सुखाना, ये मेरा सेवा का काम था। स्टार्टिंग से ऐसे था मेरा। उसके बाद <clears throat> साथ में रहते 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 जो है ना तालीम में बड़े भाई भी थे और बड़े लोग जो है ना बोले भाई अब वो बच्चा था लंगोट बन के जो है ना मट्टी में छोड़ दिए। अब वहाँ से करते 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 जो है ना 1976-77 में first Andhra Pradesh state free style wrestling championship हुआ एलबी स्टेडियम में, इंडोर स्टेडियम में, 1981, 77 76 में।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मैं 36 केजी में मैं कंपटीशन किया, छोटा था वो। वहाँ पर स्टेट में फर्स्ट आने के बाद जो है 77 78 में जो है ना रोहतक हरियाणा स्टेट, हरियाणा में रोहतक इस डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ जूनियर नेशनल गया।
हम्म। हम्म।
अब वहाँ से जूनियर नेशनल से जो है ना प्रैक्टिस कंटिन्यू रखा और मेरे बड़े भाई मेरे को जो है ना एक कोच के वैसा ट्रीट करते थे।
हम्म।
और तालीम में भी वो वो समय की बात है, लाला पहलवान की तालीम में अगर पहलवाना जब जोर करते थे या तालीम करते तो बड़ी लाइन बैठती थी। तो पहलवानी में सबसे बड़ी चीज़ है मर्यादा, बड़ी चीज़ है छोटे बड़े की मर्यादा।
हम्म।
अगर मेरे से कोई भी सीनियर है, किसी भी अखाड़े का रहने दो, ये पहलवानी का पहला मंत्र है कि उसके पैर को हाथ लगाना। और किसी गेम में जो है ना पहलवानी के अलावा कोई भी किसी भी गेम में जो है ना सर झुका के पैर को हाथ कोई नहीं लगाता।
हम्म।
ये एक पहलवानी में ही ये मर्यादा है। और उसके बाद हर साल जो है ना कंपटीशन चलता रहा। जब तो बहुत हर जगह कुश्तियाँ होते थे, जैसा धूलपेट में कुश्ती होते, ऊपर धूलपेट के गंडी हनुमान में कुश्तियाँ होते थे, दूध बोली के उमदा बाज़ार में कुश्तियाँ होते थे, गौलीपुरे के आर्य समाज स्कूल में, ज्ञान प्रकाश स्कूल में कुश्तियाँ होते थे, एम सी एच ग्राउंड चादरघाट में कुश्तियाँ होते थे, तो नया पुल में कुश्तियाँ होते थे, नारसिंगी में कुश्तियाँ होते थे। और उसके बाद गोल्ड स्पॉट, अमीरपेट गोल्ड स्पॉट, अब तो कंपनी है वहाँ पे, ग्राउंड था वो, रामा उस्ताद वो लोग वहाँ पर कराए। उससे पहले जो है ना खैरताबाद का जो चौरस्ता है ना, रेलवे स्टेशन बना हुआ है पी जनार्दन रेड्डी के पीरियड में, वहाँ पर भी कुश्तियाँ होते थे। तो ये हैदराबाद में इतनी कुश्तियाँ, इतने दंगल होते थे। मैं हर दंगल में हैदराबाद के नारसिंगे में कोई दंगल नहीं छोड़ा, मैं कोई दंगल नहीं छोड़ा।
हम्म।
<clears throat> ओपन यानी हाथ मिलाने का कुश्ती है वो तो ओपन है, वेट का नहीं रहता।
हम्म।
वेट की कुश्ती में वेट दे के लड़ना पड़ता। और जिससे भी जो दंगल के कुश्तियाँ हैं, जब घड़ियाल के पास एवरी संडे जो है ना कुश्तियाँ होते थे, आठ दिन पहले हाथ मिलाना, आठ दिन के बाद कुश्ती लड़ना।
हम्म।
तो मैं कोई दंगल नहीं छोड़ा। और इसी तरीके से जो है ना पहलवानी करते गया, जूनियर नेशनल, सीनियर नेशनल जितने भी गया। आ, उसके बाद मैं काशी में, बनारस जिसको बोलते काशी, वहाँ पर senior national senior national competition चल रहा था। वहाँ पर भी नेवी बॉम्बे की सेंट्रल टीम आई थी, हैदराबाद से दो तीन पहलवानों को उसमें सेलेक्ट करे थे, सिलेक्शन हुआ जिसमें मैं भी था। अनवर पहलवान थे अली उस्ताद के शागिर्द, और हमारे राम सिंह जियागुड़े के, हम तीन उसके अंदर सेलेक्ट हुए थे।
हम्म।
वो यहाँ पर जो है ना, जब तक फर्स्ट फरवरी 1982 में मेरे को जो है ना स्पोर्ट्स कोटा अपॉइंटमेंट सेक्रेटरीट में मिल गया।
हम्म।
83 84 में फर्स्ट मेरा all India civil services competition Delhi में, टाल कटोरा स्टेडियम में, तो वहाँ पर मैं फर्स्ट आया, फर्स्ट गोल्ड लिया।
हम्म।
उसके बाद 85 में सेकंड गोल्ड लिया राजस्थान जयपुर में।
हम्म।
राजस्थान जयपुर में गोल्ड लेके आने के बाद में जब आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन टी रामाराव जी थे, वहाँ चैम्बर में जाके मिले तो बोले कि भाई मेरे आप सुबह जो है ना साढ़े पाँच बजे के अंदर मेरे घर पे आना तुरुप बाज़ार।
हम्म।
तो वो टाइम जो है ना हमारे कोच मैनेजर जैसा कि अपने बोईगुड़ा कमान है ना, शनमुख जयराम,
हम्म।
और मेरे साथियाँ जितने भी थे हम लोग जो है ना तुरुप बाज़ार एन टी रामाराव के घर पे गए। सवा पाँच बजे हम लोग चले गए। जाने के बाद जो है ना ठीक साढ़े पाँच बजे मुख्यमंत्री एन टी रामाराव जी आए, पूजा पाठ करके उनके साथ टिफ़िन करते हुए जो है ना इन्होंने इंटरव्यू लिए
हम्म।
कि कितने एज से जो है ना आप पहलवानी कर रहे हैं, ऑल इंडिया में गोल्ड मेडल लाना, वो भी एक हैदराबाद साउथ का छोटी बात नहीं है। तो मैं बताया उनको, पूरी स्टोरी रिपीट हुई वहाँ पे कि भाई ऐसी ऐसी बात है।
सिविल सर्विसेज में नहीं तो ना, हाँ जी।
सिविल सर्विसेज वैसा नेशनल में भी मैं नंबर लगाया हूँ, सीनियर नेशनल में भी।
सीनियर नेशनल में भी नंबर।
हाँ बिल्कुल, जब वो सीनियर नेशनल में सिक्स पोजीशन तक वैलिड था, सिक्स पोजीशन तक वैलिड है तो आपको एशिया जब भी होने का है आपको उसके अंदर पासपोर्ट के लिए ट्रायल के लिए बुलाते।
हम्म।
तो वैसे ही मेरे को जो है 1982 में एशिया एशियाड हुए गेम, जब सतपाल पहलवान जो है ना फर्स्ट आए, वो टाइम मैं जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में 81 के एंडिंग में जो है ना वहाँ कोचिंग में था मैं। अब नॉर्थ वाले जो है सिंपली भेज दिए कि भाई या आप सेलेक्ट हो गए, हम आपको जो है ना टेलीग्राम मैसेज देंगे और आप आ जाना। अब 82 में उतने टीवियाँ नहीं थे, कुछ नहीं, हमारे पास ब्लैक एंड वाइट टीवी थी, उसमें देख रहे। मेरे सेकंड जो पोजीशन था उन्हें कंपटीशन कर रहा, मैं यहाँ टीवी में देख रहा हूँ।
हम्म।
तो स्पोर्ट्स में भी पार्सलिटी चलती है, किसी की ज़िंदगी ख़राब करने के वास्ते कोच जिम्मेदार है,
हम्म। हम्म।
पहलवान जिम्मेदार नहीं है उसका।
हम्म।
पहलवान जितनी बड़ी तपस्या करके पहलवानी करता, कुश्ती लड़ता, इससे बड़ी तपस्या कोई गेम में नहीं करता कोई।
हम्म।
और जितना खर्चा पहलवानी के लिए, पहलवान के लिए खर्च होता, किसी स्पोर्ट्स में नहीं होता।
हम्म।
ये इतनी, इतना कॉस्टली गेम है और बहुत मर्यादा का गे, गेम है। तो गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट
हम्म।
इस गेम के ऊपर ज़्यादातर नॉर्थ में ही जो है ना, जैसा हरियाणा नंबर वन है।
हाँ जी।
अब अभी देखिए आप ओलंपिक में सिर्फ दो चार खिलाड़ियाँ दूसरे स्टेट के हैं, बाकी पूरे 99% जो है हरियाणा के हैं हर गेम में। क्यों? हरियाणा, हरियाणा से बहुत बड़े बड़े स्टेट है, फिर दूसरे स्टेट के क्यों नहीं है?
हम्म।
हरियाणा जैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, केंद्र सरकार जो डिफेंस के लिए बजट इशू करती ना,
हम्म।
हथियार खरीदना है डिफेंस के लिए, वैसा हरियाणा गवर्नमेंट, हरियाणा सरकार स्पोर्ट्स के लिए बजट इशू करती, स्पोर्ट्स के लिए।
स्पोर्ट्स के लिए।
उनको कोचिंग कैंप में अलग अलग ज़िलों में कोचिंग कैंप है, और यहाँ से अगर कोई बाहर जाने वाला है, कोई अमेरिका, ईरान, ईराक कहीं भी जाके अगर प्रैक्टिस करने का उसकी चाहत है, लड़का हो या लड़की हो, उसका खर्चा पूरा हरियाणा गवर्नमेंट उठाती।
हम्म।
उसके पीछे चाहे पचास लाख लेने लगने दो, करोड़ रुपया लगने दो। इसलिए आज हरियाणा हरियाणा के हर खिलाड़ी नंबर वन है, यही वजह है।
हाँ जी।
और अपनी सरकार तो बिल्कुल स्पोर्ट्स के पीछे एक रुपये का भी बजट नहीं देती। यहाँ तक कि यहाँ के जो पहलवान है, जैसा दूसरे गेम में फर्स्ट आने के बाद उनको हॉस्टल में रखते, हॉस्टल में अकोमोडेशन देते, लेकिन पहलवानों को आज तक हॉस्टल में कोई नहीं रखा।
हाँ।
हॉस्टल अलॉटमेंट यहाँ के पहलवानों की एसोसिएशन जो है, कुश्तियाँ कराना, अपना उल्लू सीधा कर लेना, जो भी है ख़त्म। वहाँ तक इस साल में छः महीने में कुश्तियाँ करा दिए, प्राइजेस जो भी देना है दे दिए, उसके बाद कुछ नहीं,
हम्म।
उसके बाद कुछ नहीं है। ना तो एसोसिएशन वाले ये लड़ाई लड़ते कि भाई इनको हॉस्टल में रखो, इनको कोचिंग कैंप में रखो, इन्हों नेशनल जाने वाला है। एक दूसरा रेसलिंग एसोसिएशन वाले, फेडरेशन वाले भाई अच्छे पहलवानों को तैयार नहीं करते, उनको कोचिंग कैंप में नहीं रखते, उनके पीछे पैसा खर्च नहीं करते और गवर्नमेंट से फाइट नहीं करते कि इनको गवर्नमेंट की नौकरी दो।
दो।
मेरे ज़माने में स्पोर्ट्स कोटा अपॉइंटमेंट था, G M S number one one five. अगर आपके पास तीन नेशनल है तो आपको स्पोर्ट्स कोटा अपॉइंटमेंट है, एनी गेम। उसके बाद इतना बड़ा जियो निकाल दिए, उसमें छः आई ए एस ऑफिसर है, उसका चेयरपर्सन जो है ना चीफ सेक्रेटरी है।
हम्म। हम्म।
आपको नेशनल गोल्ड होना, स्टेट गोल्ड होना, नेशनल गोल्ड होना, एशियाड का होना, वर्ल्ड चैंपियनशिप का होना, ओलंपिक का सर्टिफिकेट होना, ये कहाँ तक पॉसिबल है? हैदराबाद के पहलवानों को जो गवर्नमेंट कोई इम्प्रूवमेंट नहीं करती, ना तो कोई एसोसिएशन,
इम्प्रूव करो।
एसोसिएशन फाइट नहीं करती गवर्नमेंट से कि भाई हमारे पहलवानों के वास्ते हमारे बच्चे अच्छे लड़ रहे, स्टेट में गोल्ड है, उसको नेशनल में जाना है, नेशनल के वास्ते कोचिंग कैंप में रखो ना भाई, आप नहीं रखते। बस जो एसोसिएशन बने वो वही कंटिन्यू चल रहे हैं आज तक, उसका इलेक्शन नहीं है, उसका आज तक इलेक्शन नहीं है।
हाँ।
क्यों भाई आप ही जो है ना लाइफ लॉन्ग, अरे लाइफ लाइफ तो जो है ना ऊपर वाला भी परमानेंट नहीं लिखा, आप परमानेंट है क्या? इलेक्शन क्यों नहीं कराते? अच्छे पहलवानों को क्यों नहीं मौका देते?
जो चल रहे चल रहे उसके अंदर भी जो है ना इनकी पार्सलिटी है। बच्चा किसी का भी हो, किसी गेम का भी हो, उसके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए, उसकी लाइफ ख़राब नहीं होना। उसको शौक़ रहता। क्या लोकल दंगला होते हैं यहाँ पे और क्या है बोल के, ना तो गवर्नमेंट का कुछ ज़रिया है, ना तो गवर्नमेंट का कोई फंड है, ना तो कोई एसोसिएशन पहलवानों के वास्ते, खास करके पहलवानों के वास्ते कोई लड़ाई नहीं लड़ता गवर्नमेंट से। क्यों भाई? अजरुद्दीन यहाँ से नहीं गया, क्रिकेट प्लेयर नहीं निकला, उन्हें भी एलबी स्टेडियम में बीएसए साइकिल पे जो है ना उन्हें प्रैक्टिस को आता था विट्ठलवाड़ी से, हम भी जब प्रैक्टिस करते थे तो उन्हें इंडिया का कैप्टन नहीं बना, बना ना।
बराबर। बराबर। बने बने।
क्रिकेट एसोसिएशन वाले सपोर्ट करें, रेसलिंग एसोसिएशन वाले क्या कर रहे? मेरे को तकलीफ होती आज, इसलिए जो है ना वो रेसलिंग एसोसिएशन के ऊपर मैं सवाल खड़े कर रहा हूँ। ना तो आप हॉस्टल के लिए लड़ते, ना कोचिंग कैंप के लिए लड़ते, वो नाम को जो है ना पेपरों में डला देते, नहीं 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 हो गया एक हफ्ते का वहाँ कोचिंग कैंप है। क्या है एक हफ्ते में क्या होता? कुछ नहीं होता। लोग पूरा साल भर जो है ना कोचिंग में, कोचिंग कैंप में रह के भी मार खाते
हम्म।
खाते ना।
बराबर।
ये पहलवानी है। तो भैया जी ये चीज़ें हैं ना, तो सरकारी नौकरी के लिए जो है ना ये लोग फाइट करते, कोई फाइट नहीं है भाई। रूल इतने स्ट्रिक्ट बना दिए, जियो कौन लाना, कहाँ से लाना, आप रिलैक्सेशन कराओ ना, ज़िंदगियाँ बन जाते हैं। उन्हें भी एक अच्छा पहलवान तैयार होता, उसकी फैमिली एक अगर घर में कमा रहा तो चार लोग, आठ लोग, छः लोग जो है ना उसको उसके पीछे जीते।
बराबर।
वो सोच नहीं है। अरे आपके स्टेट का नाम हो रहा, आपकी कंट्री का नाम हो रहा। अगर हैदराबाद से उन्हें नेशनल में गोल्ड लाया और उसके बाद ऊपर इंटरनेशनल चले गया, हैदराबाद का कितना नाम होता। सानिया मिर्जा कैसा नाम हुई, हर टाइम पे सीएम जो है ना एक करोड़ रुपया दिया, हर टाइम में एक एक, एक करोड़ रुपया दिया। पुल्लेला गोपीचंद को जो है ना अकाडमी दिए, दिए ना,
बराबर। पीवी सिंधु।
दिए ना, मुकेश को दिए, हाँ।
हाँ जी। हाँ।
तो भैया जी इस तरीके से रेजलिंग आज हैदराबाद से बिल्कुल वन और टू परसेंट बची हुई है, बाकी ख़त्म हो गया, बाकी जो है ना पूरा ख़त्म हो गया। क्यों क्यों ख़त्म हो गया? गरीब घर का बच्चा, उसके माँ बाप के पास उतने सोर्सेस नहीं है कि इसकी इतनी बड़ी पहलवानी कराने के लिए, ठीक है।
हम्म।
इससे अच्छा सौ सवालों का एक जवाब, बच्चों को थोड़ा पढ़ा दो भाई, पढ़ा तो कहीं ना कहीं प्राइवेट में भी अपना जॉब कर लेता, सीधा जाता सीधा आता। उतनी बड़ी पहलवानी नहीं कराए तो घर से चौरस्ता, चौरस्ते से घर, दादागिरी में उतर जाता। पहलवानों को खास करके पुलिस इतना परेशान करती, एक ज़माने में पहलवान आ रहा बोले तो उसको इज्जत देते थे, मर्यादा ताज नहीं है। आज पुलिस वाले जो है ना उनको पहलवानों को वो केसों पे केसा बुक करके राउडीज़म पे तैयार कर दे रहे उसको, राउडी राउडी तैयार कर देते। तो पहलवान कहाँ से तैयार होगा? अरे नको भाई, पुलिस वाले ऐसा मारते भाई, ऐसा ले आके करते। पहलवान बोलते ही पहलवान अरे तो पहलवान इंसान नहीं है, पहलवानी के गेम नहीं है। दूसरे गेम वालों के साथ ऐसा क्यों नहीं करते आप बर्ताव? दूसरे गेम वालों का जो एसोसिएशन यहाँ से इंडिया तक जो है ना फाइट करता, रेसलिंग एसोसिएशन क्यों नहीं फाइट करता? वही अभी अभी चल रहे कंटिन्यू। जो ये सिटी प्रेसिडेंट है उन्होंने वही चीज़ चल रहा है, स्टेट प्रेसिडेंट है उन्होंने वही चीज़ चल रहा। तो भैया चेंजेस होते रहना। अरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के जो है ना इलेक्शन होते, आपका इलेक्शन नहीं होता क्या? आप कितने साल तक आपकी लाइफ परमानेंट है क्या, या आप उसके अंदर परमानेंट है क्या? जो इंटरेस्टेड है, जो टाइम दे सकता, जो अच्छे बच्चों को तैयार कर सकता, वैसे कोचों को रखो। एसोसिएशन में भी वैसे लोग रहना। थोड़े दिन पहलवानी कर लिए, हा हू कर लिए और उसमें एसोसिएशन में आ गए, ताकत के बल पे आ गए। जो ओरिजिनल पहलवान रहता उन्हें वहाँ का वहीं रहता। जान दो भाई, अपने को क्या करने का है, कौन लड़े झगड़ा लेंगे ये, जिसकी जिस जिसकी लाठी उसी की भैंस। इसीलिए पहलवानी हैदराबाद में दफन हो गई।
बराबर।
यही वजह है, एसोसिएशन फाइट नहीं कर रहा, गवर्नमेंट जो है ना उनको सपोर्ट नहीं कर रही, दूसरे खिलाड़ियों को सपोर्ट करती, गवर्नमेंट कर रही ना भाई।
बराबर
पहलवान इंसान नहीं है, इतना इतनी मेहनत करता, चार बजे रात को उठ के दो टाइम तीन टाइम उन्हें प्रैक्टिस करता, उन्हें इंसान नहीं है क्या? पहलवानी रेसलिंग ये गेम नहीं है? जितने ओलंपिक में रेसलिंग में गोल्ड मेडल आए, जितने मेडल्स आए, कोई गेम में नहीं आए, कोई गेम नहीं लाता। चाहे हमारी बहन बेटी रेसलिंग में है या हमारे भाइयाँ जितने भी पहलवान हैं वो लोग फिर इम्प्रूवमेंट क्यों नहीं करते? थोड़ा ध्यान दिए तो अच्छा रहता। हाँ, लाइफ बन जाती उसकी। वहाँ जाते जो है ना उसको करोड़ों रुपया दे जो है ना गवर्नमेंट अनाउंसमेंट करती, प्राइवेट कंपनी वाले दे देते, गवर्नमेंट जगह देती उसको, हर चीज़ देती, सरकारी नौकरी देती। आते उसका मेडल लगते, उसको बोल देते हैं डिपार्टमेंट वाले फलाने पोस्ट पे जो एसीपी रैंक आपका, deputy collector rank PV Sandhu है ना, डिप्टी कलेक्टर रैंक है।
बराबर।
तो मे, मेरा रिक्वेस्ट ये है, मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूँ रेजलिंग एसोसिएशन वालों से, wrestling government of India federation वालों से कि हैदराबादी ना, हैदराबाद में पहलवाना ना के बराबर हो गए। नहीं तो हैदराबाद में एक से एक पहलवान था, एक से एक लड़वैया था। आज अखाड़ों में जो है ना कुफल पड़े हुए, झाड़ू ने मारने वाले नहीं हैं आज।
तो रे-, रेजलिंग, रेसलिंग एसोसिएशन वालों से, हमारे सिटी प्रेसिडेंट से, स्टेट प्रेसिडेंट से, ओलंपिक एसोसिएशन वालों से, सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि भाई ये हिंदुस्तानी गेम है, हिंदुस्तानी पे-, गेम है जो मट्टी से पैदा हुआ, वैसे गेम को जो है ना आज मट्टी में मिला दे रहे हैं।
हम्म।
आप अपनी मफाद को देख ले रहे हैं, पेपरों में फ़ोटो आ जाते, टीवी में आ जाता, मैं रे-, रेसलिंग एसोसिएशन का प्रेसिडेंट हूँ, आप क्या फाइट कर रहे हैं? कितने बच्चे तैयार हो गए, कितने बच्चों को आप गवर्नमेंट से आप फंड दिलाए, फैसिलिटीज दिलाना ना।
बराबर।
फिर एसोसिएशन का मतलब क्या है? खाली टाइम आया तो कभी सिलेक्शन है, नेशनल को जाना, वहाँ जाना, यहाँ जाना है, वहाँ पे पार्सलिटी कर ली, अपने बच्चों को बुला लिए, पे-, पेपर में फ़ोटो आ गई, ये सेलेक्ट हो गए, ये सिलेक्शन हो गया। खाली मा केवल मात्र उसी के लिए है क्या? आप पहलवानी में जितने हाथ पैर सरकते, कोई गेम में नहीं सरकता, झेंटा निकल जाते हैं। पहलवान इतनी मुश्किलों से जो तैयार होता। तो भैया ये चीज़ है, मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि भाई आप लोग <clears throat> wrestling association के इलेक्शंस कराओ, सिटी के भी स्टेट के भी। खाली ये लोग क्यों बने हुए हैं? स्पोर्ट्स में मिनिस्टर से जाके मिलते, स्पोर्ट्स काउंसिल में एमडी से मिलते, मैं प्रेसिडेंट हूँ, रिस्पेक्ट देना पड़ता, ख़त्म। उसके बाद क्या कर रहे हैं आप लाइफ में? आज तक किसी पहलवान के लिए नौकरी के लिए कोशिश नहीं करे ये लोग, बजट के लिए कोशिश नहीं करे ये लोग, हॉस्टल के लिए ये, ये लोग कोशिश नहीं करे, फिर काय के वास्ते चला रहे एसोसिएशन तुम लोग? क्या है तुम्हारा? ऐसे तुम्हारे ऐसे पहलवाना बहुत पड़े हुए हैं हैदराबाद में, तुम्हारे से आपसे भी सीनियर है और आपके बाद भी है, लेकिन आप सबको मौका दो। शायद ये पहलवानी जो है ना इम्प्रूवमेंट होती होंगी।
बराबर।
अच्छे कोचेस को रखो, कोचेस भी जो है ना जिसके पास जो उसकी बात सुनता उसके ऊपर उन्हें ज़्यादा ध्यान देता और दूसरे लोगों को जो है ना नोवेर कर देता। कुश्तियों में पैंटों के ऊपर भी जो है ना बच्चों की लाइफ ख़राब कर देते। परसों एक रि-, रिसेंट कहीं कुश्तियाँ हुए, मैं समझता हूँ OLDCITY में हुए शायद, वहाँ पर जो है ना कारवान के एमएलए है ना, कारवान के एमएलए साहब, मैं वहाँ पे कुछ काम से गया था, एक मेरा पुराना दोस्त है, वहाँ पे उन्होंने आया, <clears throat> बोले साहब कोच साहब जो है ना ऐसा ऐसा मेरा बच्चा कुश्ती मारा और पैंटों में गड़बड़ करके उसको जिता दिए साहब।
तो मेरे पीरियड में भी ऐसे कोचेस थे, नाम नहीं लेना, आज वो बेचारे नहीं है, मर गए। लेकिन कोचेस भी पर्सनैलिटी करते हैं, प्रैक्टिस की जगह भी प्रैक्टिस करते और कुश्ती की जगह भी पैंटों में हेर फेर कर देते।
हम्म।
एक गुरु का दर्जा है, कोच का दर्जा बोले तो माँ बाप से ज़्यादा गुरु का दर्जा दर्जा रहता। आपकी नज़रों में सब उतनी ही है, सब बराबर, ऑल are equal.
हम्म।
छोटा बच्चा रहने दो पहलवान, बड़ा रहने दो, आपकी नज़रों में चाहे वो हिंदू मुस हिंदू रहने दो, मुसलमान रहने दो, दलित रहने दो, किसी भी कास्ट का रहने दो, स्पोर्ट्स के अंदर कोई जाति नहीं है, सबकी एक ही जात रहती, उन्हें एक खिलाड़ी है, उन्हें एक पहलवान है।
बराबर।
आप वहाँ पे भी फीलिंग करते हैं। तो हैदराबाद पहलवानी में कहाँ से आगे आएगा? हैदराबाद के बच्चे कहाँ से जो है ना स्टेट में फर्स्ट नंबर ले लेके नेशनल में नंबर लगाएंगे? बोलो, कहीं नहीं है, कोई भी नहीं है फाइट करने वाला। खाली नाम मात्र के लिए ये लोग एसोसिएशन रख लिए, अपना डोमिनेशन चला ले रहे और बच्चों के ज़िंदगियां ख़राब कर रहे। इसके अलावा कुछ भी नहीं है। बोलने के वास्ते तो मैं बहुत बोल दे बोल आ, बोल सकता हूँ, लेकिन जो मेन पॉइंट थे, जो मेरे को बोलने का था, मैं बोला। ये आप देख सकते, किसी से इंक्वायरी कर सकते कि भाई ये सही है या गलत है।
बराबर।
मैं किशन लाल, मैं जो बोला, मैं भी बहुत दिन तक तीस करीब तीस पैंतीस साल तक रेसलिंग में था, कुश्ती में था, मेरे को वो तजुर्बा है।
बराबर। हाँ जी।
नीचे से आया मैं, मैं कोई हाई फाई नहीं हूँ, मैं नीचे से आया, नीचे से आया और आए आके जो है ना स्टेट से लेके ऑल इंडिया तक मैं जो है ना पहुँचा। आंध्र केसरी, रुस्तुम रुस्तुम आंध्रा, हिंद केसरी, रुस्तुम हिंद केसरी, भारत केसरी, महान भारत केसरी, हर कंपटीशन में यहाँ से मैं कंपटीशन किया हूँ।
हम्म।
कोई मेरे को सपोर्ट नहीं करा, मेरे घर से ही सपोर्ट हुआ।
Support.
तो आज गरीबी इतनी है, एक दो साल से लॉकडाउन,
हम्म।
नौकरियां छूट गई बच्चों के, कुछ करते थे, जब खाने को बराबर नहीं है घर में तो उन्हें पहलवानी क्या करेगा।
बराबर।
पहलवानों को कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है। हाँ, जैसा दूसरे स्टेट में कंपनियां वाले जो है ना, ये ठीक है भाई इसका खर्चा मैं उठाता हूँ, कितना खर्चा है इसका महीने में, दस हज़ार है, पंद्रह हज़ार है, भैया मैं देख लेता हूँ।
हम्म।
ऐसा यहाँ कोई भी पहलवानों को, गरीब बच्चों को गोद लेने वाला नहीं है, उनकी ज़िंदगी के लिए कोई सोचने वाला नहीं है। तो भाई आप आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे घर को आए और इंटरव्यू लिए मेरा। ये बात बोलने के वास्ते बहुत दिनों से मैं किसको बोलना,
हम्म।
कम से कम आपके माध्यम से मैं ये बात मैं गवर्नमेंट तक जाना और ये बात स्पोर्ट्स एमडी तक जाना, ये बात रेसलिंग एसोसिएशन के जो ऑफिस बैरियर्स है वो भी पहलवान है,
हम्म।
वो भी पहलवान है, उनको भी अच्छा मालूम है पहलवानी में कितना खर्च होता, कितनी मुसीबत उठाना पड़ता। उनके साथ भी कभी ना कभी अनजस्टिक हुआ हूँगा। तो आपके साथ आपको भी तजुर्बा है, आप भी पहलवान हैं। आप ऐसा काम करो पहलवानों के लिए भाई, कोशिश करो प्राइवेट वालों से बोल के कुछ उसको खुराक, पैसा मत दो, पैसे का भूखा नहीं है भाई, इसका दूध है, घी है, बादाम है, अखरोट है, बहुत सारी चीज़ें हैं ना भाई। कोई अगर सपोर्ट करे तो कोई ना कोई बच्चे दस करे तो कम से कम एक दो तो बच्चे लोग हैं लाइन पे निकलते हैं। आप खुद पहलवाना है, आपको तजुर्बा है, फिर आप ही जो है ना एक एसोसिएशन को जो है ना कब्जा करके बैठे हुए।
हम्म।
मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी रिक्वेस्ट है, इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ, गवर्नमेंट से फाइट करो, एसोसिएशन स्ट्रांग रहना। एसोसिएशन जितना स्ट्रांग रहेगा, जितना कुश्ती में अच्छा लड़ने वाला जो है ना जीतता, वैसे ही जितना एसोसिएशन लड़ने वाला रहेगा गवर्नमेंट से, उतना बेनिफिट रेसलिंग पहलवानों को मिलेगा।
बराबर।
लड़ाई नहीं लड़ते आप, लड़ना आप लड़ो, पहलवानों को जो है ना प्रोत्साहित करो। हर दंगल में जो है ना आप मिनिस्टरों को बुलाओ, स्पोर्ट्स मिनिस्टर को बुलाओ, उसको बताओ ये देखो, सीएम को बुलाओ, एक मीटिंग लगाओ, तो पूरे हैदराबाद सिकंदराबाद के पहलवानों को बुला के एक मीटिंग लगाओ, अपना डिमांड सामने रखो, गवर्नमेंट के तरफ से कुछ ना कुछ फंड हमको दो, पहलवानों को भी हॉस्टल दो, अच्छे कोचेस दो।
बराबर।
तो ये सारी चीज़ें हैं। गुरु जब तक सबको एक नज़र से नहीं देखेगा वो गुरु नहीं रहता। वो ये सोच लेना, आप भी कभी किसी के शिष्य थे, आज आप उस्ताद बन गए, आप कोच बन गए, लेकिन कल तक आपको भी कोई प्रैक्टिस कराया, आपका भी, आपका भी कोई गुरु होगा।
पहलवान जी, आपके पहलवानी के पीरियड में आपको से डिस्ट्रिक्ट, लोकल दंगल, पूरे नेशनल, पूरे मिला के क्या कितने बार स्टेट मेडल लिए थे पहलवान जी आप?
जब मेरी पूरी पहलवानी में मैं जब से मैं कुश्ती लड़ना चालू करा, सेवेंटी फाइव में ये पहलवानी के पीरियड में मैं आ गया था।
हम्म।
सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव से कंटिन्यू जो है ना, करीब ज़्यादा नहीं बोलना, झूठ भी नहीं बोलना, पहलवानों में झूठ नहीं चलती। अरे उन्हें उससे लड़ा था, उन्हें मार खाया था, उन्हें उसको मारा था, ये सीनियर पहलवान के पास पूरा रिकॉर्डिंग रहता।
हाँ जी।
तो जितने साल मैं यहाँ लड़ा, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, मैं गोल्ड मेडल लिया
हम्म।
रेसलिंग में। छोटे वेट से लेके मैं अड़तालीस का, अड़तालीस में वो टाइम पे बहुत बड़े बड़े पहलवान आते, हमारे लाला पहलवान की तालीम का डल्लू पहलवान बहुत मशहूर, और बेगम बाज़ार का देवराज, संतोष पहलवान के अखाड़े का देवराज, उनसे भी कुश्ती हुई मेरी, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और म्यूनसिपल का एक पोचिया पहलवान था, और एक रेलवे का बाजार घाट का नारायण बोल के था। ये ऐसे थे
हम्म।
कि ये लोग ही फर्स्ट सेकंड थर्ड आते थे।
हम्म।
उसके बाद जब मैं ये वेट में आया, छत्तीस से चालीस, चौवालीस, अड़तालीस में जब आया तो मेरे को मैं किसी को छीने नहीं दिया।
हम्म।
कितने के साल तक, पंद्रह बीस साल तक। उसके बाद फिफ्टी टू में लड़ा, उसके बाद आगे चले गया समझो।
हम्म।
तो मैं मोर देन टाइम कितने की बार मैं बोल नहीं सकता, तीन बार OLDCITY चैंपियनशिप लिया हूँ।
हम्म।
इब्राहिम बिन मस्कती, यही ज़फ़र पहलवान ये लोग अलीजा कोटना मुगलपुरे में कुश्तियाँ कराए, वहाँ पे भी तीन बार चैंपियनशिप लिया हूँ, स्टेट चैंपियन रहा।
हम्म।
उसके बाद जब तक मैं पहलवानी की फील्ड में था, जूनियर नेशनल से लेके सीनियर नेशनल से लेके आंध्र केसरी, हिंद केसरी, रुस्तम हिंद केसरी, भारत केसरी, महान भारत केसरी, हर दंगल में मैं कुश्ती पार्टिसिपेट किया हूँ।
हम्म। पहलवान जी, आपके पहलवानी के दौर में आपके उस्ताद और आपके घर वाले का सपोर्ट कैसा रहता था पहलवान जी?
देखो, मैं मैं जब छोटा था बड़े भाई के साथ पहलवानी के लिए जाता था, और बड़े भाई के सपोर्ट के अलावा मेरे माँ बाप और उसके बाद पूरा घर इतना सपोर्ट करते थे। इसको टाइम से फलाने चीज़ होना, दूध इतने टाइम पे होना, इसको बादाम के ठंडा इतने टाइम पे होना है, इतने टाइम इसने सो जाना है, इतने बाद उठना है। तो मेरा घर पूरा मेरे को सपोर्ट करता था।
हम्म।
आज मेरे माँ बाप, मेरा भाई मेरे को सपोर्ट करे बोल के, और मेरे को जो प्रैक्टिस कराते थे, मेरे को जो प्रैक्टिस कराते थे लाला पहलवान की तालीम में, अखाड़े में लाइन से बढ़ते थे बड़े लोग,
हम्म।
तो इतना प्रेशर डालते थे कि भाई अगर मैं किसी को नीचे पकड़ा तो चित करो बोल के मारते थे, आवाज़ देते थे, लकड़ी लेके दूसरे उधर से इधर से ठहरते थे, ठीक है।
आवाज़ आवाज़ आती है।
अगर नीचे आया तो उठ बोल के मारते थे, निकल।
हम्म।
तो वो सब का आशीर्वाद, वो लोगों का सबका सपोर्ट अगर है तो ही पहलवान तैयार होता।
हम्म।
तुम ओवर कॉन्फिडेंस में जाएंगे पहलवानी में, उन्हें गुस्सा करो, मारो, कुछ भी करो, नीचे से ऐसा नहीं देखना।
हम्म।
जो पहलवान जो बच्चा देखा उन्हें गया, रिप्ले तो देना बहुत बड़ी बात है, नीचे की मुंडी नीचे रहती थी वो टाइम पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरे घर से लेके मेरी व्यायामशाला तक धूलपेट पूरा मेरे को सपोर्ट करता था।
हम्म।
धूलपेट में बड़े बड़े पहलवाना हुए हमारे पास अखाड़े में, जो हैदराबाद के नंबर वन पहलवान थे वो टाइम पे, सारे बड़े बड़े पहलवान थे।
हम्म।
अब जो पुराने पहलवान थे वो तो आज नहीं है, आज नहीं है, लेकिन वो पीरियड के शंकर भाई बोल के, बिरजू भैया बोल के, बृजमोहन सिंह और लक्ष्मण सिंह जो बीजेपी लीडर है ना, लक्ष्मण सिंह के पिताजी सरदार सिंह बोल के, सरदार भैया बोल के रहते थे, उनके बड़े भाई और हमारे बड़े भाई लक्ष्मण सिंह भी मेरे पे बहुत इंटरेस्ट से जो है ना उन्होंने प्रैक्टिस कराते थे।
हाँ जी। हम्म। हम्म।
तो सभी का उसके अंदर शेयर है, सब लोग मदद करें मेरे को, सब लोग पहलवानी में मेरे को ऐसा नहीं ऐसा रास्ता बताए, उस रास्ते पे जो बड़े लोग बताए, जो बड़े लोगों की मैं सुना, जो मार खाया, उसका फल ये मिला कि भाई मैं एक अच्छा खिलाड़ी निकला, अच्छा पहलवान बना।
हम्म।
अखाड़े का नाम हुआ, समाज का नाम हुआ, स्टेट का नाम हुआ।
पहलवान जी, आपके पंद्रह बीस साल की पहलवानी करे जब हैदराबाद को अपने, जब आपका आंध्र प्रदेश था, आंध्र प्रदेश छोड़ के कहाँ तो भी दूसरी जगह जाके पहलवानी करे सो क्या बोला?
बिल्कुल नहीं, मैं कहीं भी जो है ना, जैसा अक्सर पहलवाना महाराष्ट्र कोल्हापुर को जाते, दिल्ली को जाते, हरियाणा को जाते, मैं कहीं भी पहलवा पहलवानी के लिए, प्रैक्टिस के लिए, कोचिंग के लिए कहीं भी नहीं गया। मैं हैदराबाद में ही रह के जो है ना पहलवानी करा, लेकिन पहलवानी भी पूरा मट्टी की और इंडियन करा मैं।
हम्म।
ये आजकल के बच्चे ऐसा देखना, थोड़े डमुला मार लिया, ऐसा देख लिया, इन्हों में नहीं देखने का कुछ नहीं।
हम्म।
मैं पूरा प्रैक्टिस जो है ना इंडियन करा, बहुत हार्ड प्रैक्टिस करा मैं।
हम्म।
यहाँ से up and down Rajendra Nagar running था मेरा।
हम्म।
अब तो ट्रैफिक कोई कोई टाइम पे नहीं था। यहाँ से मैं पूरा नॉर्थ के प्रैक्टिस करा, मैं नॉर्थ के पहलवानों के टाइप में ही प्रैक्टिस करा, इसलिए नॉर्थ इंडियन को मारा मैं,
हम्म।
ये प्रैक्टिस करा मैं।
पहलवान जी, जैसा आप इतने साल पहलवानी करे, आप पहलवानी से खुश है क्या पहलवानी?
देखो भाई, खुश खुशी और नाखुशी में दोनों चीज़ों का जवाब दूंगा आपके।
हाँ जी।
जो बच्चा पहलवानी करता उन्हें गलत शौकों से बचता पहले,
बराबर।
और कितने की बीमारियों से बचता उन्हें।
हम्म।
उसका शरीर अच्छा रहता, उसका स्वस्थ रहता उन्हें। अगर स्वस्थ है इंसान तो सब कुछ है, ठीक है। लेकिन आज पहलवान, पहलवानी करने वाले बच्चे को ना तो घर वाले सपोर्ट कर रहे हैं, तो सपोर्ट करेंगे ना भाई,
बराबर।
ना ही कोई एसोसिएशन वाले सपोर्ट कर रहे, ना सरकार सपोर्ट कर रही। इसलिए मैं खुद मेरे बच्चों को, मेरे दो बेटे हैं,
हम्म।
आज तक उनको अखाड़ा नहीं बताया मैं यहाँ पहलवानी करता था।
हम्म।
सौ सवालों का एक ही जवाब है।
हम्म।
आज दोनों पीजी करे, ग्रेजुएशन करे, प्राइवेट में काम कर ले रहे।
हम्म।
इसलिए पहलवानी अपने, अपने खुद के लिए जो है ना करना बहुत ज़रूरी है। हेल्थ अच्छा रहता है इससे। आप होटलों पे नहीं जाते, गुटखे नहीं खाते, पान नहीं खाते, ऐसे गल शराब नहीं पीते, ऐसे गलत शौकों से बचना तो पहलवानी करना।
हम्म।
जिस्म अच्छा रहना, ताकतवर रहना और स्वस्थ रहना तो पहलवानी करना। लेकिन पहले के लोग जो है ना पहलवान को इज्जत करते थे, हर कोई सपोर्ट करता था। आज पहलवान को सरकार सपोर्ट नहीं कर रही, कोई भी सपोर्ट नहीं कर रही। इसलिए मैं बोलूँगा पढ़ाई लिखाई में जो ताकत है, कलम में जो ताकत है, वो किसी में नहीं है।
पहलवान जी, जैसा अपने नॉर्थ में लड़कियां, अ, थोड़े स्टेट्स में तो ओलंपिक में भी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। अपने साउथ में पहलवानी बहुत कम है, लड़कों का भी कम है, पर लड़कियों को भी स-, पहलवानी कराना क्या साउथ में?
बिल्कुल। बिल्कुल कराना, बिल्कुल कराना पहलवानी। जब लो ओलंपिक जो है ना ये डिसीजन लिया कि गर्ल्स को भी जो है ना कंपटीशन में जो है ना इनको पार्टिसिपेट करने के लिए परमिशन दिए, इन्वॉल्वमेंट करे,
इन्वॉल्व। हम्म।
करे ना।
बराबर। हाँ जी करें।
आज बच्चों से ज़्यादा बच्चियां जो है ना मेडल से लेके आ रहे पहलवानी में। आप वर्ल्ड चैंपियनशिप में जाओ, कॉमनवेल्थ में जाओ, ओलंपिक में जाओ, हाँ पहलवानों की जो जेंट्स पहलवानों के टक्कर में, बच्चों की टक्कर में बच्चियां भी जो है ना मेडल ला रहे ना, तो बहुत ही ज़रूरी है।
हाँ।
जैसा मैं बच्चों के बारे में बोला, सेम ही वही पॉइंट जो है ना बच्चियों के ऊपर भी लागू होते हैं।
हाँ जी।
आप पहलवानी करेंगे, आप थकेंगे, भूख लगेंगे, टाइम पे सो जाते हैं आप।
हाँ जी।
आप टाइम पे खा के सो गए तो टाइम पे उठते हैं।
बराबर।
तो ये सारी चीज़ें उनको बराबर पहलवानी कराना, बराबर जो है ना उन्होंने भी जितने इंटरेस्ट से कर रहे पहलवानी, शायद अपने पास साउथ में पीटी उषा थी, साउथ की थी ना,
हाँ जी।
कर्णम मल्लेश्वरी थी ना, कहाँ की थी कर्णम मल्लेश्वरी?
हाँ जी। आंध्र प्रदेश।
श्रीकाकुलम, श्रीकाकुलम की थी।
हाँ जी।
क्या थी उन्होंने, कौन से गेम में थी?
वेट लिफ्टिंग।
थी ना। आज कर्णम मल्लेश्वरी का कितना नाम है?
हाँ जी।
पीटी उषा का, पीटी उषा बोलते तो इंडिया बोलते थे, भारत,
हाँ जी।
ठीक है। आज कर्णम मल्लेश्वरी हरियाणा में है, इंटरकास्ट मैरिज करके उन्हें वहाँ पे है।
हाँ जी।
वो बच्चों को जेंट्स, उसका वाइफ हस्बैंड दोनों वही काम कर रहे हैं कोच का।
हम्म,
उन्होंने बच्चियों को प्रैक्टिस कराती है, उन्होंने बच्चों को प्रैक्टिस कराता है। तो बच्चियों को भी प्रैक्टिस कराना, अपनी बहन बेटियों भी प्रैक्टिस कराना, उनको भी ये फील्ड में लाना, ताकि अपने परिवार का, अपने समाज का, अपने स्टेट का बहुत नाम होता है। एक छोटी बात बोलूँगा मैं,
हाँ जी।
<clears throat> एक आईएएस ऑफिसर रहता, उन्हें जिस स्टेट में काम करता, जिस डिपार्टमेंट में काम करता, वहाँ तक ही उसका नाम रहता।
हाँ।
एक खिलाड़ी, कोई भी कोने का खिलाड़ी रहने दो इंडिया का, अगर ओलंपिक में अगर उन्हें कोई भी मेडल लेके आया तो पूरी दुनिया पहचानती उसको,
बराबर।
पूरी दुनिया पहचानती उसको, उसकी पहचान से उसके कंट्री का नाम होता। ये चीज़ है।
पहलवान जी, मैं अपने आपके टाइम के आंध्र केसरी के पहलवान, पहले जो चार चार पांच वक्त जैसे आंध्र केसरी, उसके बाद संतोष पहलवान आंध्र केसरी, पूरे आपके टाइम के पूरे अच्छे पहलवानों के वीडियोस बना लेते आ रहा हूँ। सही गलत की फ़र्क दिखा रहा हूँ, पहलवानी कैसी थी पुराने टाइम की, अब कैसी चल रही और आगे बढ़ाने को ट्राई कर रहा हूँ। आज आपके करना तो आपको कैसा फील हो रहा पहलवानी?
देखो, मेरे को इतना अच्छा फील हो रहा, मेरे जो दिल में थी ना, मेरे दिल दिमाग में जो बातें थी, वो आपके यू यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो है ना मैं अपनी बात रख सका।
हाँ जी। यूट्यूब। हाँ जी।
मेरी बात सरकार तक पहुंचाना, मेरी बात रेसलिंग एसोसिएशन तक पहुंचाना, मेरी बात फेडरेशन ऑफ स्पोर्ट्स अथॉरिटी वहाँ तक जाना। तो आप अगर ये इंटरव्यू नहीं लेते तो मैं इतनी सारी स्टोरी नहीं बोल सकता था, मैं इतनी स्टोरी नहीं बोलता था मैं, किसको बोलना भाई, कौन सुनने वाला है।
सही जी।
तो इस तरीके से पहलवानी के ऊपर बिल्कुल घर वाले भी या एसोसिएशन वाले भी, गवर्नमेंट भी इसके ऊपर ख़ास जो है ना ध्यान देना, इसके ऊपर इंटरेस्ट लेके जो है ना आप प्रैक्टिस कराएंगे तो अपने स्टेट का नाम होगा, अपनी गवर्नमेंट को अच्छा नाम मिलेगा। लेकिन मेरे को तकलीफ़ है वो पीरियड में जब इसे हमारी बहुत बड़ी टीम थी कुश्तियों की, हाँ, और सभी अच्छे लड़ने वाले पहलवान थे।
हम्म।
आज स्पोर्ट्स कोटा अपॉइंटमेंट नहीं है तो इतना लंबा चौड़े सर्टिफिकेट कहाँ से लाते हैं?
नहीं
वो नहीं लेने, अपॉइंटमेंट दे नहीं देना बोल के जो है ना इतने बड़े कंडीशंस लगा के रखे
बराबर।
है ना। आप उसको सपोर्ट करो, उन्हें उसके पूरे घर को सपोर्ट करता, उसका घर आगे बढ़ता, उन्हें भी आगे बढ़ता। तो ये सारी चीज़ें हैं। मेरा तो एक ही है, मैं इतने बरसों तक पहलवानी करा, फिर भी मैं पहलवान था। एक बार अगर कोई गोल्ड मेडल ले लिया या पहलवान बना तो हमेशा उन्हें मरते दम तक, मरने के बाद भी होता रहे, अरे उन्हें वो पहलवान था भाई वो। तो स्पोर्ट्स का नाम वो पहलवानी का नाम है। वो नाम को ज़िंदा रखने के लिए सब मिलके उसके लिए कोशिश करना, जो नौजवान छोटे बच्चे हैं उनको उनको अच्छा रास्ता बताना, अच्छी पहलवानी कराना। उन्हें अब बच्चा कंपटीशन जब करता ना ग्राउंड में, स्टेडियम में, वहाँ माँ बाप नहीं रहते उसके,
बराबर।
बहुत कम माँ बाप रहते उसके वहाँ पे प्रेजेंट। उन्हें सीधा जाके पहले गुरु के पैरा पड़ता, उन्हें
राइट।
पहले गुरु से आशीर्वाद लेके अपने सीनियर से आशीर्वाद लेता, माँ के बाप के सोप के पैरा पड़ता उन्हें। ये नहीं है खाली अखाड़े वालों के जो है ना आशीर्वाद लिया और छो बैठ गया, जितने भी रहते वहाँ पे सभी का आशीर्वाद लेता। आशीर्वादी, आशीर्वाद एक ऐसी ताकत है वो उसको विजय बनाती। आशीर्वाद और तजुर्बा किसी दुकान पे नहीं मिलता। तो ये चीज़ है बराबर। मैं एक पहलवानी के ना पहलवान होने के नाते, मैं एक सीनियर पहलवान होने के नाते, मैं वो सारे पीरियडों को देखते हुए आया, वो तजुर्बा होने के नाते मेरी यही रिक्वेस्ट है कि पहलवानी ख़त्म हो जा रही है हैदराबाद से, इसको ख़त्म नहीं होने देना, इसको ज़िंदा रखना। इसको अगर आप सब मिलके ज़िंदा रखेंगे तो करने वालों का, कराने वालों का, उनका भी नाम ज़िंदा रहेगा।
बराबर।
पहलवानी ख़त्म हो जाएंगी तो पहलवानी कराने वाले का नाम कहाँ से आएगा? पहलवान पहलवान जब प्रैक्टिस करेगा, कुश्ती कंपटीशन करेगा, तो ये किस कौन से अखाड़े का है, किस उस्ताद का है, कहाँ को प्रैक्टिस कर रहा, उसके साथ उसका भी नाम जुड़ा हुआ है। तो ये सारी बातें थी जो मैं आपके यूट्यूब के माध्यम से जो है ना मैं रखा। फिर एक बार तेलंगाना गवर्नमेंट से, स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्रीनिवास गौड़ मेरा दोस्त है, क्योंकि उन्हें भी एक एसोसिएशन का जो है ना लीडर था, मैं भी सेक्रेटरीट में क्लास थ्री का प्रेसिडेंट था।
हाँ जी। हम्म।
तो मीटिंगों में हमारी बहुत मुलाकात होती थी, बहुत मुलाकात होती है ना। आज उन्होंने स्पोर्ट्स मिनिस्टर है, मिनिस्टर होने के नाते मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि कोई भी गेम का खिलाड़ी रहे, हर गेम को जो है ना आप सपोर्ट करो।
बराबर।
गवर्नमेंट के तरफ से कुछ ना कुछ उनको फंड होना,
बराबर।
वो एक गवर्नमेंट तेलंगाना स्पोर्ट्स को आप अपॉइंट करो पहलवानों को, अच्छे कोचेस को लाओ, अच्छे कोचेस को दो। और जैसा हर इलेक्शन का टर्म रहता तीन साल पाँच साल हर किसी का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रेसिडेंट का भी पाँच साल होता, government of India prime minister का भी पाँच साल है, चीफ मिनिस्टर का पाँच साल है।
हम्म। पाँच।
जब ये सबके इलेक्शन हो सकते तो क्यों रेसलिंग एसोसिएशन का इलेक्शन नहीं हो सकता क्या? क्या वो एसोसिएशन में काम करने के लायक कोई पहलवाना नहीं है क्या? आप इलेक्शन कराओ, किसी दूसरों को भी मौका दो। आप एसोसिएशन में कितना काम करें आपका भी धन्यवाद, और आगे दूसरों को भी मौका दे के उनको भी आप गाइड करो, तो ये पहलवानी जिंदी रहेंगी, नहीं तो ख़त्म।
बराबर।